हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो फिर विद्यार्थियों, कक्षा 10 गणित विषय की सीरीज में आज हम बात करेंगे Prashnawali 7.2 की। इससे पहले वाली क्लास में हमने Prashnawali 7.1 और उससे पहले का जो भी बेसिक था उसको बहुत अच्छे से डिस्कस कर लिया था। तो अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो उसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप Prashnawali 7.1 के संपूर्ण हल और बेसिक को बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं। तो जैसा कि मेरे पढ़ाने का तरीका है, पहले हम बेसिक को डिस्कस करेंगे और उसके बाद हम बढ़ेंगे Prashnawali 7.2 की तरफ। जब एक बार हम बेसिक को अच्छे से समझ लेंगे तो फिर Prashnawali को समझने में हमें किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। आज हम बात करेंगे दो बिंदुओं के मध्य दूरी का अंतःविभाजन। दो बिंदुओं के मध्य दूरी का अंतःविभाजन। जैसा कि आपके सामने चित्र दिया हुआ है, माना कि समतल के अंदर दो बिंदु है, एक बिंदु आपका ए है और एक बिंदु क्या है आपका बी है, और ये मिलके क्या बना रहे हैं, एक रेखा या रेखाखंड ए बी बना रहे हैं। और इस रेखाखंड ए बी पर एक बिंदु है पी। क्या है? एक बिंदु है पी जो ए और बी के बीच में स्थित है। तो इस प्रकार के विभाजन को हम क्या कहते हैं? अंतःविभाजन कहते हैं। क्या कहते हैं? इस प्रकार के विभाजन को हम अंतःविभाजन कहते हैं कि जब एक समतल में कोई दो बिंदु हैं ए और बी, और यदि इस रेखा ए बी पर कोई अन्य बिंदु पी है जो इस ए और बी के मध्य में स्थित है, तो फिर इस प्रकार का जो विभाजन है, यानी जो ये पी बिंदु है, ये आपके इस ए बी रेखाखंड अथवा रेखा को दो अनुपात में एम वन और एम टू अनुपात में क्या करता है, विभाजित करता है। अतः इस प्रकार के विभाजन को हम क्या कहते हैं, अंतःविभाजन कहते हैं। तो यदि समतल में दो बिंदु, जिसमें ए बिंदु के निर्देशांक क्या है एक्स वन और वाई वन, और बी बिंदु के निर्देशांक क्या है एक्स टू और वाई टू है, और जो पी बिंदु है जो इस ए बी को एम वन अनुपात एम टू में विभाजित कर रहा है, एम वन और एम टू अनुपात में विभाजित कर रहा है, इस पी बिंदु के निर्देशांक है एक्स और वाई। तो इस पी बिंदु के जो अभिष्ट निर्देशांक होंगे एक्स और वाई, इसका मान हम इस सूत्र की मदद से निकालेंगे। सूत्र क्या है? M one X two plus M two X one बटे में M one plus M two, इससे निकलेगा आपके एक्स का मान, comma M one Y two plus M two Y one बटे में M one plus M two, इससे किसका मान निकलेगा, बिंदु पी के वाई निर्देशांक का मान निकलेगा। तो यानी इस सूत्र की मदद से हम जो P है, जो आपके A और B रेखाखंड को विभाजित कर रहा था, AB रेखाखंड को, उसके x और y का यदि हमें मान निकालना है तो x का मान निकलेगा m1 x2 plus m2 x1 बटे में m1 plus m2, और y का मान निकलेगा m1 y2 plus m2 y1 बटे में m1 plus m2। m1 और m2 क्या है? ये वो अनुपात हैं जिस अनुपात के अंदर ये जो P बिंदु है ये AB रेखाखंड को विभाजित कर रहा है। इसी सूत्र को बच्चों कहते हैं विभाजन सूत्र। क्या कहते हैं? इसी सूत्र को कहते हैं विभाजन सूत्र। आगे, यदि रेखाखंड AB को, यदि रेखाखंड AB को जो बिंदु P है वो यदि K अनुपात एक में विभाजित करे तो फिर बिंदु P के निर्देशांक क्या होंगे? तो कोई नहीं है, हमें m1 की जगह क्या रखना है K, और m2 की जगह क्या रखना है एक रखना है। तो सूत्र क्या बनेगा? तो सूत्र बनेगा k x two plus x one बटे में k प्लस वन, और y का मान k y two plus y one बटे में k प्लस वन। यानी सिंपल सी बात है, हमें m1 अनुपात की जगह k रखना है और m2 अनुपात की जगह एक रखना है, तो ये आपका मान बन जाएगा। ठीक है, आपको वैसे ये कुछ भी याद नहीं रखना है क्योंकि केवल एक ही सूत्र है। यहाँ पर हम मान बदल देंगे, m1 की जगह k रखेंगे और m2 की जगह एक रख देंगे, तो ये वाला सूत्र हमारे सामने आ जाएगा। लेकिन फिर भी आपको ध्यान रखना है कि यदि आपको कभी कभार एक अनुपात ज्ञात करने को बोला जाए, देखो यहाँ पर हमें k का मान आसानी से मिल जाएगा, तो यहाँ पर यदि हमें प्रश्न में अनुपात ज्ञात करने का बोला जाए कि भाई किस अनुपात में विभाजित करेगा, तो फिर हम इस सूत्र का डायरेक्ट उपयोग कर सकते हैं। आगे, यदि बिंदु P रेखाखंड AB का क्या है, मध्य बिंदु, बिल्कुल क्या है, मध्य बिंदु, तो फिर वो AB रेखाखंड को किस अनुपात में विभाजित करेगा, एक अनुपात एक में, दोनों भाग बराबर होंगे। तो उसी स्थिति में P के जो निर्देशांक है, तो यानी यहाँ पर हम m1 और m2 का मान क्या रखेंगे, सूत्र में एक और एक रखेंगे, तो हमें क्या मिल जाएगा, तो हमें सूत्र मिल जाएगा x2 plus x one upon two और y two plus y one upon two. किसके, P जब मध्य बिंदु हो उस समय P के निर्देशांक इस सूत्र से हम निकाल देंगे, क्योंकि जब मध्य बिंदु होगा तो जो अनुपात होगा वो क्या होगा, एक अनुपात एक होगा। तो m1 की जगह भी मैं एक रख लूंगा और m2 की जगह भी एक रख लूंगा, तो ये वाला सूत्र हमें प्राप्त हो जाएगा। आगे समचतुर्भुज का क्षेत्रफल, देखो समचतुर्भुज क्या होता है, एक ऐसा चतुर्भुज जिसकी जो सभी भुजाएं हैं वो आपस में समान हो, साथ ही साथ सम्मुख भुजाओं का जो युग्म होता है वो कैसा होता है, समांतर होता है। तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना हो तो एक बटा दो गुणा पहला विकर्ण गुणा दूसरा विकर्ण। जैसे मैं एक आकृति बना लेता हूं, जैसे कि ये एक आकृति है, ये एक समचतुर्भुज है, है ना, इसकी सभी भुजाएं आपस में कैसी होती है, समान होती है। जितनी ए बी होगी उतनी की उतनी बी सी होगी, उतनी की उतनी सी डी और उतनी की उतनी डी ए। तो हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर ए सी और डी बी, तो एक बटा दो गुणा पहला विकर्ण यानी पहले विकर्ण की लंबाई और दूसरे विकर्ण की लंबाई, तो एक बटा दो गुणा पहले विकर्ण की लंबाई ए सी गुणा दूसरे विकर्ण की लंबाई डी बी। इस सूत्र की मदद से हम क्या करेंगे, इस चतुर्भुज समचतुर्भुज एबीसीडी का क्षेत्रफल निकाल देंगे। तो ये Prashnawali 7.2 से पहले का बेसिक था। केवल आपको एक सूत्र याद रखना है, वो सूत्र है आपको P बिंदु के निर्देशांक का, m one x two plus m two x one upon m one plus m two और m one y two plus m two y one बटे m one plus m two, जिसे आपके अंत विभाजन का सूत्र भी कहा जाता है। बस इस एक सूत्र की मदद से आपके सारे सूत्र बन जाएंगे। चलिए बढ़ते हैं Prashnawali 7.2 की तरफ। देखिए पहला प्रश्न, पहला प्रश्न है उस बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जो बिंदुओं माइनस एक और सात और चार कोमा माइनस तीन को मिलाने वाले रेखाखंड को दो अनुपात तीन में क्या करता है, विभाजित करता है। देखो यहां पर मैं चित्र बना लेता हूं। ये मैंने एक रेखाखंड बना लिया। ये बिंदु ए है जिसके निर्देशांक कितने हैं, जिसके निर्देशांक है आपके माइनस एक और सात। ये बी बिंदु है, बी के निर्देशांक है चार और माइनस तीन, और इसको कोई बिंदु पी है जिसके निर्देशांक है एक्स और वाई, और ये किस अनुपात में विभाजित कर रहा है, दो अनुपात तीन में विभाजित कर रहा है। तो हमें एक्स और वाई का मान ज्ञात करना है, यानी बिंदु पी के निर्देशांक ज्ञात कर। तो देखें सॉल्यूशन, सॉल्यूशन लिखेंगे, माना माना बिंदु P, बिंदु P बिंदुओं A जिसका मान है माइनस एक और सात और B जिसका मान है चार और माइनस तीन को मिलाने वाले रेखाखंड को को मिलाने वाले रेखाखंड को किस अनुपात में, दो अनुपात तीन के अनुपात में विभाजित करता है। जो प्रश्न में दिया हुआ था वो हमने यहां पर लिखा दिया। अब लिखेंगे कि <clears throat> विभाजन सूत्र से क्या लिखेंगे, विभाजन सूत्र से बिंदु P के निर्देशांक, विभाजन सूत्र से बिंदु P के निर्देशांक। तो यहाँ पर हम सूत्र लिख देंगे। सूत्र क्या था हमारा? सूत्र था हमारा m one x two plus m two x one बटे में m one plus m two और m one y two plus m two y one बटे में m one plus m two से, ठीक है, विभाजन सूत्र से बिंदु P x y के निर्देशांक। तो इस सूत्र से हम अब इसका मान लिख देंगे। तो यहां पर ध्यान से देखोगे तो ये देखो x1 है, ये y1 है, ये x2 है, ये y2 है, और ये देखो m1 बराबर दो है और m2 बराबर कितना है, तीन है। ये मान हमें यहाँ पर रख देना है। देखो m1 x2, m1 का मान कितना है, दो, कितना है दो गुणा x2 कितना है, x2 है चार, प्लस m2, m2 कितना है तीन, और x1 कितना है, x1 है माइनस का एक, बटे में दो प्लस तीन comma m one y two दो गुणा माइनस का तीन plus m two y one, m two कितना है तीन, वाई वन कितना है सात, बटे में दो प्लस तीन, है ना। यहां पर लिख सकते हैं पी एक्स वाई। यहां पर देखो चार दूनी आठ माइनस तीन बटे में पांच और माइनस छह प्लस का दस बटे में पांच। तो यहां पर आठ में से तीन गया तो कितना आ जाएगा पांच बटे में पांच, और दस में से छह गया, सॉरी देखो तीन दूनी माइनस का छह और सात तिया इक्कीस है, कितना है सात तिया इक्कीस, तो इक्कीस में से छह गया तो पंद्रह बटे में पांच। देखो पांच का पांच में भाग एक बार और पंद्रह में पांच का भाग तीन बार, तो यानी कि P के जो निर्देशांक हैं पी एक्स वाई बराबर कितने आ गए एक कोमा तीन। यही आपका अभीष्ट हल है। ठीक, बिल्कुल सरल है। ये था आपका प्रश्न संख्या एक, केवल हमने अंत विभाजन का यहाँ पर सूत्र लगा दिया है। दूसरा सवाल, बिंदुओं चार और माइनस एक और माइनस दो और माइनस तीन को जोड़ने वाले रेखाखंड को समत्रिभाजित कितने भागों में, तीन समान भागों में विभाजित करता है।
तो समत्रिभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक ज्ञात करो। क्या ज्ञात करने हैं आपको? निर्देशांक ज्ञात करने हैं। तो देखिए सबसे पहले इसको मैं समझाता हूं कि समत्रिभाजित का मतलब क्या है। जैसे मैंने यहां पर एक रेखाखंड खींच दिया, ये एक रेखाखंड खींच दिया, यहां पर ए बिंदु है, यहां पर बी बिंदु है। अब इसको तीन समान भागों में विभाजित कर रहा है। समझ लीजिए पहला भाग, ये दूसरा भाग और ये तीसरा। देखो एक बिंदु माना ये P है और ये Q है। अब देखो जब तीनों भाग समान है तो इसका मतलब एक अनुपात एक और एक है ना। ए के निर्देशांक क्या है? चार और माइनस एक। बी के क्या है? माइनस दो और माइनस तीन। यहां तक समझ में आ गया। अब देखो पहले इस बात को हम लिख लेते हैं। लिखेंगे यहां पर कि माना बिंदु P और Q, P और Q बिंदुओं बिंदुओं A चार कोमा माइनस एक और B माइनस दो कोमा माइनस तीन को जोड़ने वाले रेखाखंड को समत्रिभाजित यानी तीन समान भागों में क्या करता है? विभाजित करते हैं। तीन समान भागों में क्या करते हैं? विभाजित करते हैं, सम त्रिभाजित करते हैं। ठीक है, अतः अतः यदि मैं देखो ए पी, ए पी यदि मुझे पी बिंदु के निर्देशांक निकालने हैं तो ए पी और अनुपात में क्या बचेगा? पी बी। क्या बचेगा? P B. उस समय ए पी क्या होगा? एक और पी बी कितना होगा? दो भाग होंगे। तो ए पी और पी बी का अनुपात कितना होगा? एक अनुपात दो होगा। ठीक है, अब देखो, अब हम लिखेंगे विभाजन सूत्र। विभाजन सूत्र, सूत्र यहां पर लिख देंगे M one X two plus M two X one upon M one plus M two comma M one Y two plus M two Y one बटे में M one plus M two, ठीक है, द्वारा बिंदु P के निर्देशांक, बिंदु P के निर्देशांक। तो P के निर्देशांक यहाँ पर हम निकाल देंगे। देखो m1 x2, तो यहाँ पर आप चाहे तो मैं एक बार मान और भी लिख देता हूं समझने के लिए, या चलो यहीं ऊपर से लिख लेंगे। देखो m1 x2, m1 का मान एक है, x2 का मान माइनस दो है, प्लस m2, m2 कितना है दो, अर्थात आप यहाँ पर लिख सकते हैं m1 बराबर कितना है एक और m2 बराबर कितना है दो है, m2 बराबर दो है। ठीक है, फिर m1 x2 और m2 x1, m2 कितना है दो, x1 कितना है, x1 है आपका चार, बट्टे में m1 plus m2, one plus two comma, फिर m1 y2 एक गुणा माइनस का तीन और m2 y1 यानी दो गुणा माइनस का एक, बटे में m1 plus m2 एक प्लस दो। अगर आपको डायरेक्ट समझ में नहीं आता है तो बच्चों आप चाहे तो यहाँ पर लिख सकते हैं कि ये x1 है, ये y1 है, ये x2 है और ये y2 है, और m1 और m2 यहाँ से निकल जाएंगे। m1 एक है और m2 दो है। अब मैं इसको हल करना है तो देखें एक का गुणा माइनस दो से माइनस दो, चार दूनी आठ बट्टे में तीन, माइनस तीन माइनस दो बट्टे में तीन। तो यहां से देखो आठ में से दो गया तो छः, छः बटा तीन और माइनस पांच बटा तीन। तो देखो तीन का भाग छह में कितनी बार जाएगा, दो बार, दो और माइनस पांच बटा तीन, ये किसके हो जाएंगे, P के निर्देशांक हो जाएंगे। ठीक है, अब इसी तरह हमें दूसरे भाग के निर्देशांक निकालने हैं। तो यहाँ पर मैं एक नया पेज जोड़ देता हूं आपके सामने। यहाँ पर देखो हमने इस वाले भाग के निर्देशांक निकाल दिए, यानी P के निर्देशांक निकाल दिए, है ना। सॉरी एक मिनट बच्चों, इस पेज को डाउन लेना पड़ेगा। देखो यहां पर हमने ए पी और पी बी के निर्देशांक निकाल दिए। अब मुझे किसके निकालना है, Q का मान निकालना है। तो जब मुझे Q का मान निकालना है तो एक भाग में ए क्यू होगा और दूसरे भाग में क्या होगा, क्यू बी होगा। तो यहां पर जब मैं ए क्यू की बात करूंगा तो कितने भाग होंगे, दो भाग, और जब मैं क्यू बी की बात करूंगा तो ये कितने भाग होंगे, ये होंगे एक भाग। तो लिखेंगे आगे, तथा ए क्यू अनुपात क्यू बी, तो ए क्यू कितना होगा दो और ए क्यू बी कितना होगा एक, अर्थात यहां m1 बराबर दो होगा तथा m2 बराबर कितना होगा, एक है। ठीक, अब हमें विभाजन सूत्र से बिंदु Q के निर्देशांक निकालने हैं। तो एक बार मैं फिर से यहाँ पर लाइन ड्रॉ करके आपके सामने मान लिख लेता हूं। देखो A के मान क्या था, A का मान था आपका निर्देशांक था चार और माइनस एक। B के कितने थे, B के थे माइनस दो और माइनस तीन। फिर यहाँ पर P था, यहाँ पर Q था, एक एक और एक। तो देखो यहाँ पर मैं ए क्यू, ए क्यू में कितना भाग हो जाएगा, एक और एक दो भाग, और Q भी कितना हो जाएगा, एक भाग। तो m1 का मान यहाँ पर दो होगा और m2 का मान एक होगा। आगे लिखेंगे वही विभाजन सूत्र से, क्या लिख देंगे, विभाजन सूत्र से m1 x2 plus m2 x1 बटे में m1 प्लस m2 और m1 y2 plus m2 y1 बटे में m1 plus m2, m1 plus m2 से बिंदु Q के निर्देशांक, से बिंदु Q के, बिंदु Q के निर्देशांक, ठीक है, बिंदु Q के निर्देशांक। तो देखो m1 x2, m1 x2, तो दो, m1 का मान दो है, x2 का मान कितना है, x2 का मान है माइनस दो, प्लस m2 x1 यानी एक गुणा चार बटे में दो प्लस एक, फिर m1 y2 दो गुणा माइनस तीन प्लस m2 y1 एक गुणा माइनस का एक बटे में दो प्लस एक। यहां से देखो ये दो का माइनस चार प्लस का चार बटे में तीन, ये माइनस का छः और माइनस का एक बटे में तीन, तो ये चार में से चार गया तो जीरो बटा तीन और माइनस सात बटा तीन, और मैं पता है जीरो में किसी का भाग देंगे तो जीरो और माइनस सात बटा तीन लिख देंगे। अतः बिंदु P के निर्देशांक, बिंदु P के निर्देशांक कितने थे, वो थे आपके दो और माइनस पांच बटा तीन, तथा बिंदु Q के निर्देशांक जीरो और माइनस सात बटा तीन होंगे। ठीक, यही आपका अभिष्ट हल हो गया। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या तीन की तरफ। देखो काफी बड़ा प्रश्न है, पहले प्रश्न को अच्छे से समझना है। दिया हुआ है आपके स्कूल में खेल कूद क्रियाकलाप आयोजित करने के लिए एक आयताकार मैदान ए बी सी डी है। देखो ये आयताकार मैदान है, ए बी सी और डी, ठीक है, में चूने में परस्पर एक मीटर की दूरियों पर पंक्तियां बनाई गई हैं। देखो ये एक एक मीटर की दूरी पर पंक्तियां हैं। ए डी के अनुदिश, देखो ये ए डी है यानी कि आपका ऊर्ध्वाधर अक्ष है वाई अक्ष, इसके अनुदिश एक मीटर की दूरी पर सौ गमले रखे हुए हैं। यानी कि यहां पर देखो ये सौ गमले हैं, ये दो सौ गमले हो जाएंगे इधर, ये तीन सौ हो जाएंगे इधर, तो सौ सौ गमले ऐसे रखे हुए हैं, है ना। एक मिनट बच्चों, तो यहां पर आपके क्या है, यहां पर आपके सौ सौ गमले रखे हुए हैं। क्या रखा हुआ है, सौ सौ गमले यहां पर रखे हुए हैं, जैसा कि आकृति में दर्शाया गया है, जैसा कि आकृति के अंदर बताया गया है। निहारिका दूसरी पंक्ति में एडी के एक बटा चार भाग के बराबर की दूरी दौड़ती है, ठीक है, और वहां पर एक हरा झंडा गाड़ देती है। प्रीत आठवीं पंक्ति में एडी के एक बटा पांच भाग के बराबर की दूरी दौड़ती है और वहां एक लाल झंडा गाड़ देती है। दोनों झंडों के बीच की दूरी क्या है? यदि रश्मि को एक नीला झंडा इन दोनों झंडों को मिलाने वाले रेखाखंड पर ठीक आधी दूरी पर गाड़ना हो तो वह अपना झंडा कहां पर उसे गाड़ना चाहिए? तो आप ध्यान से देखोगे तो <clears throat> यहां पर जो पहली लड़की है वो कौन सी है आपकी निहारिका। निहारिका देखो यहां पर गाड़ रही है, तो यहां पर एक्स अक्ष पे कितना मान है इसका, एक्स अक्ष पे इसका मान दो है और वाई अक्ष पे कितना है, तो वाई अक्ष पे है, देखो ये प्रत्येक जो एक गमला है उसको बता रहा है सौ को, तो उसका चौथा भाग है, चौथा भाग मतलब पच्चीस है, चौथा भाग मतलब कितना है, चौथा भाग मतलब पच्चीस है, कितना है, चौथा भाग मतलब यहाँ पर पच्चीस गमले हैं। तो यहां पर देखो हम कैसे लिखेंगे वो पहले समझो थोड़ा सा। सॉल्यूशन सबसे पहले लिखेंगे कि जो निहारिका है, निहारिका दूसरी पंक्ति में, दूसरी पंक्ति में एडी के एक बटा चार भाग, एडी के एक बटा चार भाग के बराबर की दूरी दौड़ती है। प्रश्न में दिया हुआ है कि देखो एक एडी के एक बटा चार भाग की दूरी वो दौड़ती है और वहां पर एक हरा झंडा गाड़ देती है। ये कौन सा झंडा है? हरा, ठीक है, ये हरा झंडा है और एक हरा झंडा गाड़ देती है और एक हरा झंडा गाड़ देती है। ये प्रश्न में दिया हुआ है। आगे लिखेंगे, इसलिए निहारिका, निहारिका द्वारा गाड़े गए झंडे के निर्देशांक। तो देखो इसका नाम मैं एन दे देता हूं, ठीक है, क्या दे देता हूं? एन। देखो एक्स अक्ष पे कितना है? एक्स अक्ष पे ये दो है, वाई अक्ष पे कितना है? एक बटा चार है। कितना? ए डी का, ए डी पूरा कितना है? सौ है, तो सौ का एक बटा चार है। तो यहाँ पर एन का मान कितना आ जाएगा, यानी इसके निर्देशांक कितने होंगे? दो और सौ के अंदर चार का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा? पच्चीस, यानी दो और पच्चीस ये निहारिका द्वारा जाड़े गाड़े गए झंडे के निर्देशांक है। ठीक इसी तरह आगे कौन है आपका? प्रीत है। इसी तरह प्रीत के बारे में हम लिखेंगे, लिखेंगे कि जो प्रीत है, प्रीत आठवीं पंक्ति में, आठवीं पंक्ति में एडी के एक बटा पांच भाग के बराबर दूरी दौड़ती है। ठीक है, एक बटा पांच भाग के बराबर दूरी दौड़ती है और वहां एक, और वहां एक लाल झंडा गाड़ देती है, वहां एक लाल झंडा गाड़ देती है। इसलिए, इसलिए प्रीत द्वारा गाड़े गए झंडे के निर्देशांक, तो उसका मैं नाम दे देता हूं, समझ लीजिए पी, ठीक है। और देखो ये एक्स अक्ष पे कितना चल रहा है? आठ, तो एक्स अक्ष पे हो गया आठ, वाई पे कितना है? एक बटा पांच है किसका? सौ का, तो पी आठ, सौ में पांच का भाग देंगे तो बीस। तो प्रीत के निर्देशांक क्या हो गए? प्रीत द्वारा जाड़े गए झंडे के निर्देशांक हो गए आठ और बीस। पहले वाले के कितने थे? पहले वाले के थे दो और पच्चीस, और इस वाले के कितने हैं? इस वाले के हैं आपके आठ और बीस। ठीक, अब हमें अब हमें क्या करना है, दोनों झंडों के बीच की दूरी ज्ञात करनी है। तो यहाँ पर मैं एक बार ऐसे लाइन खींच देता हूँ। पहले निहारिका है, इसका मान था कितना, दो और पच्चीस, और फिर है प्रीत, इसका मान है आठ और बीस। हमें इन दोनों के बीच की क्या निकालनी है, दूरी निकालनी है। तो आगे लिखेंगे कि दोनों झंडों के बीच की दूरी, क्या लिखेंगे, दोनों झंडों के बीच की दूरी एन पी बराबर, हमें दूरी का सूत्र पता ही है, X two minus X one underroot में और plus Y two minus Y one का स्क्वायर। तो देखो आठ माइनस दो का वर्ग और आपके बीस माइनस पच्चीस का वर्ग, तो आठ में से दो यानी कि छह का वर्ग और माइनस पांच का वर्ग, तो ये कितना हो जाएगा, छत्तीस प्लस पच्चीस, छत्तीस प्लस पच्चीस यानी कि अंडरवुड इकसठ, कितना आ गया, अंडरवुड इकसठ। अब देखो, अब प्रश्न में क्या कह रहा था कि जो रश्मि है उसको एक नीला झंडा इन दोनों रेखाखंड को मिलाने वाले रेखाखंड के ठीक बीच में गाड़ना है, तो उसके निर्देशांक हमें पता करने हैं। तो देखो यदि बीचों बीच में गाड़ना है, समझ लीजिए वो इस बिंदु पे झंडा गाड़ रही है, ठीक है। इस बिंदु का नाम नाम दे देते हैं कुछ भी, जैसे मैंने दे दिया आपका y दे दिया, सॉरी y नहीं देते दूसरा देते हैं, जैसे मैंने दे दिया a, x और y। जब ये बीचों बीच में है तो ये अनुपात भी एक होगा और ये अनुपात भी कितना होगा, एक होगा, क्योंकि इसको मध्य में बिल्कुल झंडा लगाना है। देखो यहाँ पर लिखेंगे आगे कि प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार रश्मि को एक नीला झंडा, एक नीला झंडा इन दोनों रेखाखंड, इन दोनों, इन दोनों बिंदुओं, इन दोनों बिंदुओं, इसको एन और पी को मिलाने वाले रेखाखंड को मिलाने वाले रेखाखंड पर ठीक बीच में गाड़ना हो, ठीक बीच में गाड़ना हो तो रश्मि द्वारा गाड़े गए झंडे के निर्देशांक, गाड़े गए झंडे के निर्देशांक बराबर किसके होंगे? एन पी के मध्य बिंदु के निर्देशांक, एन पी के मध्य बिंदु के निर्देशांक के क्या होंगे? समान होंगे। ठीक है, अब देखो मैं मध्य बिंदु का सूत्र पढ़ा था कि जब हमें मध्य बिंदु के निर्देशांक निकालने हो तो देखो m1 और m2 दोनों एक एक हैं, तो सीधा हम सूत्र लगा देंगे। सूत्र क्या लगाएंगे? इस बिंदु का नाम क्या दे देते हैं हम, ए दिया है तो यहाँ पर हम ए लिख देंगे। तो मध्य बिंदु के निर्देशांक क्या निकलेंगे? देखो A x one plus x two बटा दो, x one plus x two बटा दो और y one plus y two बटा दो। तो A x one plus x two, देखो x one plus x two दो प्लस आठ बटे में दो, y one plus y two बटे में दो, है ना, तो पच्चीस प्लस बीस बटे में दो, ए का मान दस बटे दो और पैंतालीस बटा दो, तो आर ए के निर्देशांक क्या आ जाएंगे? तो आपके ए के निर्देशांक आ जाएंगे पांच और पैंतालीस बटा दो, है ना। और पैंतालीस बटा दो का मतलब क्या है? तो ए पांच, पैंतालीस बटा दो का मतलब है बाईस पॉइंट पांच। इसका मतलब क्या हुआ कि अतः, अतः रश्मि को, रश्मि को अपना नीला झंडा, नीला झंडा, देखो ये एक्स अक्ष का मान है और ये वाई अक्ष का, तो एक्स अक्ष पे कौन सी पंक्ति है? पांचवी पंक्ति, तो अपना झंडा पांचवी पंक्ति में, पांचवी पंक्ति में 22.5 मीटर की दूरी पर, 22.5 मीटर की दूरी पर, ठीक है, क्या करना चाहिए? गाड़ना चाहिए। यानी एक्स पे कौन सी पंक्ति? पांचवी, और वाई पे कितनी दूरी? 22.5 मीटर की दूरी पर उसे झंडा गाड़ना चाहिए। यह था आपका प्रश्न संख्या तीन। उम्मीद करता हूं पूरा प्रश्न आपको अच्छे समझ में आया होगा। हमने क्या किया है, पहले आपके निहारिका के निर्देशांक ज्ञात कर लिए, फिर हमने इस प्रीत के निर्देशांक ज्ञात कर लिए। जब इन दोनों के निर्देशांक पता हो गए तो हमने इन दोनों के बीच की क्या निकाल दी, हमने इन दोनों के बीच की दूरी निकाल दी। दूरी निकालने के बाद हमने जो मध्य बिंदु था, जो रश्मिका ने यहाँ पर झंडा लगाया है, उसके निर्देशांक हमने ज्ञात कर दिए। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चार।
दिया हुआ है बिंदुओं माइनस तीन कोमा दस और छह कोमा माइनस आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड को बिंदु माइनस एक कोमा छह किस अनुपात में विभाजित करता है। आपको क्या करना है, वो अनुपात ज्ञात करना है। देखो मैं यहाँ पर आपको चित्र बना के पहले समझाता हूं कि ये कोई रेखाखंड है जहां पर ए बिंदु के निर्देशांक माइनस तीन कोमा दस है, बी के निर्देशांक छह कोमा माइनस आठ है। इस पी बिंदु के निर्देशांक हमें निकालने हैं, सॉरी पी के निर्देशांक दिए हुए हैं माइनस एक और छह। हमें अनुपात निकालना है, m1 और m2 का मान निकालना है। इसका मान निकालना है, m1 और m2 का मान निकालना है। तो देखें सॉल्यूशन, यहां पर पहले जो प्रश्न में दिया हुआ है वो लिख लेते हैं। लिखेंगे माना बिंदुओं, माना बिंदुओं, या लिख सकते हैं माना बिंदु P पहले लिख लेते हैं। माना बिंदु P जिसका मान है माइनस एक कोमा छः, ठीक है। बिंदुओं, बिंदुओं A, A का मान माइनस तीन कोमा दस और B कितना मान है छः और माइनस आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड को, को जोड़ने वाले रेखाखंड को किस अनुपात में, के अनुपात एक अनुपात में विभाजित करता है। के अनुपात एक में क्या करता है, विभाजित करता है, ठीक है। तो यानी यहां अतः m1 बराबर k तथा m2 बराबर एक लेने पर, फिर बात करेंगे हम विभाजन सूत्र की। लिखेंगे विभाजन सूत्र m1 x2 plus m2 x1 बटे में m1 plus m2, और दूसरा है आपका m2 y1 plus m1 y2 बटे में m1 plus m2 द्वारा बिंदु P के निर्देशांक, ठीक है। तो बिंदु P के निर्देशांक क्या दिए हुए हैं, माइनस एक कॉमा छह। दूसरे भाग में हम मान रख देंगे। देखो यहाँ पर m one x two, m one x two यानी k गुणा छः, k गुणा छः plus m two x one, m two कितना है एक, एक्स वन कितना है माइनस का तीन, बटे में m one plus m two k plus one. इसी तरह एम टू वाई वन तो के गुणा माइनस का एट प्लस एक गुणा दस बटे में के प्लस वन। आगे माइनस एक कॉमा छः, छः का के से गुणा हुआ सिक्स के माइनस थ्री बटे में के प्लस वन, इधर माइनस का एट के प्लस का टेन बटे में के प्लस वन, ठीक है। अब क्या करनी है, तुलना। x का मान x की वजह से तुलना करनी है और y के मान की आपको y से तुलना करनी है, ठीक है। इस पेज को मैं थोड़ा सा नीचे ले लेता हूं। चलिए आगे लिखेंगे तुलना करने पर, तुलना करने पर देखो ये x का मान है और ये y का, इसी तरह ये x का है और ये y का, तो x के मान की x से तुलना और y के मान की y से तुलना। तो सिक्स के माइनस थ्री बटे में k प्लस वन बराबर माइनस का एक। यहां से मुझे सिक्स के माइनस थ्री बराबर इसका इधर गुणा हो जाएगा तो माइनस का k और माइनस का एक, तो सिक्स के इधर माइनस का k है, इधर आएगा तो प्लस का, सिक्स के प्लस के बराबर माइनस का एक प्लस का तीन, सेवन के बराबर दो, तो के का मान कितना आ जाएगा यहाँ से, के का मान आ जाएगा दो बटा सात। कितना आ जाएगा, के का मान आ जाएगा दो बटा सात। ठीक उसी तरह दूसरे भाग में माइनस का एट के प्लस का टेन बटे में के प्लस वन है ना। वैसे हमें के का मान ही निकालना है तो के का मान वैसे हमारे पास आ गया है, तो आप दूसरा भाग अगर हल नहीं करोगे तो भी चलेगा। तो यहाँ पर मैं इसको हटा देता हूँ क्योंकि के का मान आ गया है हमारे पास। तो यहाँ पर हम लिख देंगे आगे कि अतः, या फिर आप चाहे तो इधर नीचे लिख लेते हैं, यहाँ पे लिख देंगे अतः बिंदु P जिसका मान था माइनस एक और छह, बिंदुओं A जिसका मान था माइनस तीन और दस और B जिसका मान था छह और माइनस आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड रेखाखंड को दो अनुपात सात में विभाजित करता है। ठीक है, यही आपका अभीष्ट हल हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या पांच। जैसा अभी हमने चौथा किया था वैसा का वैसा है। यहां पर देखो, वह अनुपात ज्ञात कीजिए जिसमें बिंदुओं ए एक कॉमा माइनस पांच और बी माइनस चार कॉमा पांच को मिलाने वाला रेखाखंड एक्स अक्ष से क्या होता है, विभाजित। किससे विभाजित हो रहा है, एक्स अक्ष से। तो एक्स अक्ष पर विभाजित हो रहा है मतलब वाई का मान जीरो होगा। ठीक है, इस विभाजन बिंदु के निर्देशांक भी ज्ञात कीजिए। पहले तो आपको अनुपात ज्ञात करना है और फिर आपको इसके निर्देशांक यानी एक्स का मान भी ज्ञात करके बताना है। देखिए मैं पहले समझा देता हूं चित्र की मदद से। जैसे कि ये आपका कोई रेखाखंड है, यहाँ पर ये बिंदु ए है जिसके निर्देशांक है एक और माइनस पांच, ये बी है इसके निर्देशांक है माइनस चार और पांच। यहाँ पर कोई बिंदु है जिसका नाम है P। देखो ये एक्स अक्ष पे विभाजित कर रहा है तो एक्स का मान तो होगा लेकिन वाई का मान जीरो होगा। फिर हमें अनुपात ज्ञात करना है तो हम मान लेते हैं कि अनुपात कितना है, के अनुपात एक है। कितना है, के अनुपात एक है। लिखेंगे यहाँ पर, माना बिंदुओं ए एक कॉमा माइनस पांच और बी माइनस चार कॉमा पांच को मिलाने वाला रेखाखंड को मिलाने वाला रेखाखंड को मिलाने वाला रेखाखंड एक्स अक्ष को एक्स अक्ष को बिंदु P x कॉमा जीरो पर x कॉमा जीरो पर के अनुपात एक के अनुपात में विभाजित करता है। ठीक, अब देखो, अब विभाजन सूत्र से लिखेंगे, विभाजन सूत्र से m one x two plus m two x one बटे में m one plus m two, या m one plus m two की जगह आप डायरेक्ट लिख सकते हो, के प्लस वन भी लिख सकते हो, लेकिन यहाँ पर लिख लेते हैं हम m one plus m two और फिर आपका m one y two plus m two y one बटे में m one plus m two द्वारा बिंदु P के निर्देशांक, बिंदु P के निर्देशांक। ठीक है, देखो P के निर्देशांक क्या है, x कॉमा जीरो है। फिर देखो m1 का मान कितना है, m1 का मान है k, तो k x2 का मान कितना है, x2 का मान है माइनस का चार, कितना है माइनस का चार, प्लस m2 का मान कितना है एक, और x1 का मान कितना है एक, बटे में k प्लस वन। इसी तरह m one y two k गुणा पांच, k गुणा पांच plus m two y one यानी एक गुणा माइनस का पांच बटे में k प्लस वन। ठीक, अब देखो x कॉमा जीरो बराबर यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का फोर के प्लस वन बटे में k प्लस वन, और इधर फाइव के माइनस फाइव बटे में k प्लस वन, ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, तुलना करेंगे। क्या करेंगे, अब हम कर देंगे तुलना। तो यहां पर आगे लिखूंगा मैं तुलना करने पर। आगे देखो हमें तुलना करनी है, तो माइनस का फोर के प्लस वन बटे में के प्लस वन बराबर एक्स, और देखो यहाँ से हमारे पास कोई मान नहीं निकलेगा क्योंकि न तो हमारे पास x का मान है और न हमारे पास k का मान है। तो हम फाइव के माइनस फाइव बराबर k प्लस वन बराबर जीरो, यहाँ से मान निकालेंगे। तो देखो k प्लस वन का जीरो से गुणा होगा तो पूरा जीरो, तो फाइव के माइनस फाइव बराबर जीरो, और यहाँ से k का मान कितना निकलेगा, पांच बटा पांच यानी कि एक। k का मान कितना आ गया, k का मान आ गया आपके पास एक।
अब k का मान यहां पर रख देंगे, हम लिखेंगे आगे कि माइनस फोर के प्लस वन बटे में k प्लस वन बराबर x में k बराबर एक रखने पर, k बराबर कितना रखना है, एक रखना है। तो यहां पर माइनस का फोर, k की जगह एक प्लस एक बटे में एक प्लस एक बराबर x का मान। तो यहां से देखो माइनस चार प्लस एक बटे में दो, तो x का मान, x का मान आ जाएगा माइनस का तीन बटे में दो। कितना आ जाएगा, माइनस का तीन बटे में दो, यानी p के निर्देशांक आ गए। तो हम लिखेंगे आगे कि अतः अतः बिंदुओं A जिसका मान था एक और माइनस पांच और B जिसका मान था माइनस चार और पांच को मिलाने वाला रेखाखंड, को मिलाने वाला रेखाखंड x अक्ष से बिंदु P जहां पर x का मान आया माइनस तीन बटा दो और y का मान जीरो पर एक अनुपात एक, ठीक है, में विभाजित करता है। ठीक है, अनुपात कितना आ गया, एक अनुपात एक, और x का मान कितना आ गया, माइनस तीन बटा दो आ गया। यही हमें हल करके बताना था कि हमें P बिंदु के निर्देशांक बताने थे और अनुपात बताना था। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या छह। यदि बिंदु एक कॉमा दो, चार कॉमा वाई, एक्स कॉमा छह और तीन कॉमा पांच इसी क्रम में लेने पर एक समांतर चतुर्भुज के शीर्ष हो तो फिर x और y ज्ञात कीजिए। इसके शीर्ष है समांतर चतुर्भुज के, तो समांतर चतुर्भुज हम बना लेते हैं। हम क्या बनाएंगे, समांतर चतुर्भुज। हम यहाँ पर समांतर चतुर्भुज बना देंगे एक, ये बना दिया हमने एक समांतर चतुर्भुज। अब इसके नाम दे देते हैं। ए का मान है एक और दो, बी के निर्देशांक है चार और वाई, सी के निर्देशांक है एक्स और छह और डी के निर्देशांक है वो है तीन और पांच। ठीक है, आगे लिखेंगे सॉल्यूशन। क्या लिखेंगे कि प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार बिंदु ए एक कॉमा दो, बिंदु बी चार कॉमा वाई, बिंदु सी एक्स कॉमा छः और बिंदु डी तीन कॉमा पाँच एक समांतर चतुर्भुज के शीर्ष है। एक समांतर चतुर्भुज के शीर्ष है। ठीक है, अब देखो हमें पता है कि समांतर चतुर्भुज के जो विकर्ण हैं वो एक दूसरे को क्या करते हैं, एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। क्या करते हैं, एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। यहाँ पर आगे लिखेंगे कि हम जानते हैं कि हम जानते हैं कि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण, समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को एक दूसरे को परस्पर समद्विभाजित करते हैं। इसलिए इसलिए देखो यहाँ पर हम विकर्ण खींच लेंगे, ये एक विकर्ण हो जाएगा डीबी और दूसरा विकर्ण हो जाएगा आपका एसी। तो यदि देखो ये एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं तो इसका मतलब एसी के मध्य बिंदु का निर्देशांक और डीबी के मध्य बिंदु का निर्देशांक दोनों क्या होंगे, दोनों समान होंगे। तो हम लिखेंगे इसलिए एसी के मध्य बिंदु के निर्देशांक, एसी के मध्य बिंदु के निर्देशांक बराबर होंगे बीडी के मध्य बिंदु के निर्देशांक, बीडी के मध्य बिंदु के निर्देशांक, क्योंकि दोनों मध्य बिंदु है तो दोनों के निर्देशांक क्या होंगे, आपस में समान होंगे। और मध्य बिंदु का निर्देशांक निकालने का सूत्र में पता है x one plus x two बटा दो और y one plus y two बटा दो। तो सबसे पहले किसका निकालेंगे, ए सी का। तो क्या होगा, एक प्लस एक्स बटे में दो और दो प्लस छह बटे में दो बराबर बी डी के तीन प्लस चार बटे में दो और आपका पांच प्लस वाई बटे में दो। यहां से पहले इसको हल कर लेते हैं। तो वन प्लस एक्स बटे में दो और आठ बटे में दो फिर सात बटे में दो और पांच प्लस वाई बटे में दो। अब क्या करेंगे, तुलना करेंगे। तो यहां पर आगे लिख देंगे तुलना करने पर, तुलना करने पर। तो तुलना देखो, वन प्लस एक्स बटे में दो बराबर कितना है, सात बटा दो। देखो दो से दो कट गया, x का मान कितना आ गया, x बराबर सात माइनस एक यानी कि छह। इसी तरह आठ बटा दो कितना होगा, चार, तो पांच प्लस वाई बटे में दो बराबर आठ बटे में दो, ऐसे लिख लो। तो दो से दो कट गया, y का मान कितना आ गया, आठ माइनस पांच यानी कि तीन आ गया। कितना आ गया, आठ माइनस पांच यानी कि तीन आ गया। तो आपके x और y का मान अभिष्ट आ गया। लिखेंगे अतः x बराबर छह और y बराबर कितना है, y बराबर तीन है। यही आपका क्या होगा, अभिष्ट हल हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सात। प्रश्न संख्या सात देखो, बिंदु ए के निर्देशांक ज्ञात करो, जहां ए बी एक वृत्त का क्या है, व्यास है, और उसका केंद्र का मान दिया हुआ है दो और माइनस तीन, और बी के निर्देशांक है एक और चार। तो देखो मैं चित्र बना लेता हूं। ये आपका एक वृत्त है और ये आपका एक व्यास है। यहाँ पर ए बिंदु के निर्देशांक ज्ञात करने हैं, एक्स और वाई मान लिया। मध्य बिंदु आपका केंद्र होगा, इसके निर्देशांक कितने हैं, दो और माइनस तीन है, और बी के निर्देशांक है वो है एक और चार। कितने हैं, एक और चार है। देखें सॉल्यूशन, यहाँ पर लिखेंगे कि प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार ए बी वृत्त का व्यास है। ए बी क्या है, ए बी वृत्त का व्यास है, और जिसका केंद्र, जिसका केंद्र ओ, जिसके निर्देशांक है जीरो, दो और माइनस तीन, ठीक है, तथा बी के निर्देशांक, तथा बी के निर्देशांक कितने हैं, एक और चार है। ठीक, माना बिंदु ए के निर्देशांक, कितने माने हमने? X कोमा वाई है। ठीक है, अब देखो प्रश्नानुसार में पता है, लिखेंगे यहाँ केंद्र ओ दो कोमा माइनस तीन व्यास ए बी का क्या है? मध्य बिंदु है। वो क्या है? ए ए बी का मध्य बिंदु है, इसलिए इसलिए ए बी के मध्य बिंदु के जो निर्देशांक है वो किसके बराबर होंगे? ओ के बराबर होंगे। इसलिए ए बी के मध्य बिंदु के निर्देशांक किसके बराबर होंगे? ओ के निर्देशांक के बराबर होंगे। देखो मध्य बिंदु के निर्देशांक का सूत्र में पता है x one plus x two बटा टू और y one plus y two बटा टू। तो x ये ये मान आ गया हमारे पास, और ओ के निर्देशांक क्या है? दो और माइनस तीन है। तुलना करने पर तुलना करने पर यहां से x प्लस वन बटा दो बराबर दो, तो x बराबर चार माइनस एक, x बराबर x बराबर कितना हो जाएगा? X बराबर यहां पर हो जाएगा तीन, x बराबर तीन हो गया। और यहां पर y प्लस फोर बटे में टू बराबर माइनस का तीन, तो y बराबर माइनस का छह माइनस का चार, तो y बराबर कितना हो जाएगा? माइनस का दस। अतः लिख देंगे, अतः बिंदु ए के निर्देशांक, बिंदु ए के निर्देशांक तीन कोमा माइनस दस है, कितने हैं? तीन और माइनस दस है। ये हो गया आपका प्रश्न संख्या सात। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या आठ दिया हुआ है कि यदि ए और बी, ए के निर्देशांक ये हैं और बी के ये हैं, तो बिंदु P के निर्देशांक ज्ञात करो ताकि ए पी बराबर तीन बटा सात ए बी हो और P रेखाखंड ए बी पर क्या हो, P रेखाखंड ए बी पर स्थित हो। तो यहां पर आप ध्यान से देखोगे तो ये एक रेखाखंड है ए का मान कितना दिया हुआ है? माइनस दो और माइनस दो। बी का कितना दिया हुआ है? दो और माइनस चार। इसको एक बिंदु पी विभाजित कर रहा है। ये देखो तीन अनुपात सात में कर रहा है और हमें पता है कि जो हर होता है वो कुल भाग को बताता है। तो यदि अंश तीन है तो हर कितना होगा? चार होगा। तभी तो तीन और चार को जोड़ेंगे तो कितना होगा? हर में सात होगा। आ रहा है समझ में? देखो यहाँ पर मैं समझाता हूं, यहाँ पर लिखेंगे दिया है, दिया है क्या है? ए पी बराबर तीन बटा सात ए बी, ठीक है। इसलिए इसलिए बी पी बी पी बराबर कितना होगा? चार बटा सात। बी पी बराबर चार बटा सात किसका? ए बी का। अब मैं अगर ए पी अनुपात किसका निकालूं, ए पी अनुपात पी बी निकालूं, तो देखो सात से सात कट जाएगा, अनुपात कितना बचेगा? तीन अनुपात चार बचेगा। कितना बचेगा? तीन अनुपात सात बचेगा, तीन अनुपात चार बचेगा। आ गया समझ में? देखो यहां से ए पी बराबर कितना है? तीन बटा सात ए बी। अब यहां से यदि मुझे बी पी का मान निकालना है, इसका मान निकालना है बी पी का, तो देखो मैं यदि एक में से कितना घटाऊंगा, तीन बटा सात को घटा दूंगा, क्योंकि पूरा कितना होगा? एक होगा। एक में से मुझे एक भाग दिया हुआ है तीन बटा सात, तो दूसरा भाग कितना होगा? चार बटा सात। एक में से तीन बटा सात को घटाऊंगा तो कितना आएगा? चार बटा सात। फिर मैंने ये तीन बटा सात है, ये चार बटा सात है, दोनों का हमने अनुपात निकाल दिया, तो सात से सात कट गया और कितना आ गया? तीन अनुपात चार आ गया। कितना आ गया? तीन अनुपात चार आ गया। आ गया समझ में? अब देखो लिखेंगे कि बिंदु पी, बिंदु पी बिंदुओं ए माइनस दो और माइनस दो, माइनस दो और माइनस दो, माइनस दो और माइनस दो, और बी बिंदु कितना है? दो कॉमा माइनस चार को मिलाने वाले रेखाखंड को को मिलाने वाले रेखाखंड को तीन अनुपात चार में क्या करता है? विभाजित करता है। ठीक है, अब विभाजन सूत्र से बिंदु P के निर्देशांक निकाल देंगे। आगे लिखेंगे विभाजन सूत्र कौन सा सूत्र है हमें पता ही है, M one X two plus M two X one बटे में M one plus M two और M one Y two plus M two Y one बटे में M one plus M two द्वारा P के निर्देशांक। यहां पर देखो तो M one X two, M one X two, देखो एम वन का मान कितना है, तीन है, एम टू का चार है, बाकी निर्देशांक दिए हुए हैं। देखो ये एक्स वन है, ये वाई वन है, ये एक्स टू है और ये वाई टू है। M one X two, M one X two का मतलब है तीन गुणा दो, एम टू एक्स वन चार गुणा माइनस दो, M one plus M two तीन प्लस चार, एम वन वाई टू तीन गुणा माइनस का चार, एम टू वाई वन चार गुणा माइनस का दो बटे में M one plus M two. यहां से देखो इसको हम हल करेंगे तो तीन दूनी छः, छः माइनस आठ कितना होगा, माइनस का दो बटा सात, फिर ये चार तिया माइनस का बारह और माइनस का आठ माइनस का बीस बटे में सात लिख देंगे। अतः बिंदु P के निर्देशांक, अतः बिंदु P के निर्देशांक माइनस दो कॉमा सात और माइनस बीस बटा सात होंगे। ठीक, ये हो गया प्रश्न संख्या आठ। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या नौ दिया हुआ है कि बिंदुओं A माइनस दो और दो और बिंदु B दो और आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड ए बी को चार बराबर भागों में विभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक बताने हैं। कितने? चार बराबर भागों में विभाजित करने वाले के हमें निर्देशांक बताने हैं। तो देखो सबसे पहले जो प्रश्न में दिया हुआ है उसको मैं लिख लेता हूं, फिर आपको समझाता हूं। लिखेंगे कि माना बिंदु P, Q और R, P, Q और R तीन बिंदु है। बिंदुओं A माइनस दो और दो और B दो और आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड ए बी को को जोड़ने वाले रेखाखंड ए बी को चार बराबर भागों में विभाजित करते हैं। चार बराबर भागों में विभाजित करते हैं। देखो मैं यहाँ पर आपको चित्र बना के बताता हूं। ये है ए और बी, ए के निर्देशांक है माइनस दो और दो, बी के हैं दो और आठ। इसको चार बराबर भागों में समझ लीजिए पी, क्यू और आर। तो ये एक, एक, एक और एक, चारों भाग बराबर होंगे, है ना। अतः सबसे पहले मैं निकालता हूं पी के निर्देशांक। तो ए पी, एक भाग में ए पी, बाकी भाग में क्या होगा पी बी। तो देखो ए पी भाग कितना है एक, बाकी भाग कितना है तीन, एक भाग तीन। आगे लिखेंगे विभाजन सूत्र से, विभाजन सूत्र से बिंदु P के निर्देशांक, विभाजन सूत्र से बिंदु P के निर्देशांक। यहां पर देखो m one x to एक गुणा दो plus m two x one, मैं बार बार सूत्र नहीं लिखा रहा हूं, उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से याद अब हो गया होगा। प्लस एम वन एम टू, फिर m one y two plus m two y one बटे में m one plus m two. देखो दो और दो प्लस ये कितना हो गया माइनस का छह, दो माइनस छह यानी माइनस का चार बटे में चार, आठ प्लस छह कितना हो गया आठ प्लस छह चौदह बटे में चार, कितना हो जाएगा ये हो जाएगा माइनस का एक, दो से काटेंगे तो सात बटा दो, यानी पी के निर्देशांक कितने आ गए माइनस एक और सात बटा दो आ गए। अब देखो अब मैं किसका निकालने हैं क्यू के, आगे लिखेंगे और ए क्यू अनुपात क्यू बी, देखो ए क्यू कितना है दो और क्यू बी भी कितना है दो। आगे बिंदु क्यू के निर्देशांक यहाँ पे लिखेंगे बिंदु क्यू के निर्देशांक, बिंदु क्यू के निर्देशांक देखो तो एम वन एक्स टू यानी दो गुणा दो है ना, दो गुणा दो प्लस दो गुणा माइनस का दो, m one m two x one दो प्लस दो, फिर एम वन वाई टू दो गुणा आठ plus m two y one दो गुणा दो।
बटे में M one plus M two, यानी दो प्लस दो। देखो दो दूनी चार, चार में से चार गया तो जीरो, जीरो बटे में चार, आठ दूनी सोलह, सोलह प्लस चार बीस बटा चार। कितने निर्देशांक होंगे? निर्देशांक हो जाएंगे आपका जीरो और पांच, कितना होगा? जीरो और पांच हो जाएगा। इसी तरह आगे हमें निकालना है तो मैं यहाँ पर एक नया पेज जोड़ देता हूं फटाफट, ये जोड़ दिया। अब देखो अब किसके निकालने हैं? आर के। तो आर के तो ए आर कितना होगा? तीन, और आर बी कितना होगा? एक हो जाएगा। लिखेंगे आगे कि तथा ए आर अनुपात आर बी, ए आर देखो कितना है, ए आर एक दो और तीन, तीन अनुपात एक, तीन अनुपात एक। फिर बिंदु आर के निर्देशांक, बिंदु आर के निर्देशांक, आप चाहे तो यहाँ पर अगर आपको याद नहीं रहता है तो यहाँ पर ए के निर्देशांक भी लिख लेते हैं, तथा ए माइनस दो और दो एंड बी बराबर कितना है? दो और आठ से। इसी तरह यहाँ पर भी लिख सकते हैं कि ए माइनस दो और दो एंड बी दो और आठ से, यदि आपको मान रखने में दिक्कत आती है तो। इसी तरह यहाँ पर ए भी लिख लेंगे, ए माइनस दो और दो और बी है दो और आठ से। ठीक है, आर के निर्देशांक, आर के निर्देशांक निकाल देंगे। M one X two, M one X two तो तीन गुणा दो plus M two X one, M two X one बटे में M one plus M two, फिर M one Y two plus M two Y one बटे में M one plus M two. देखो छः माइनस दो चार बटा चार, आठ या चौबीस और दो छब्बीस बटा चार, चार में चार का भाग गया एक बार, दो से काटा छब्बीस को तेरह और चार को काटा तो दो, एक और तेरह बटा दो। यहाँ पर लिख देंगे अतः, अतः बिंदुओं, बिंदुओं ए माइनस दो और दो और बी दो कॉमा आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड को जोड़ने वाले रेखाखंड ए बी को चार बराबर भागों में, चार बराबर भागों में विभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक, विभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक, देखो P बराबर कितना था, माइनस का एक और सात बटा दो। Q बराबर कितना था, Q बराबर था आपका जीरो और पांच, और R बराबर है एक और तेरह बटा दो, ठीक है, है। यही आपका अभिष्ट हल हो जाएगा। यह था आपका प्रश्न संख्या नौ। आगे बढ़ते हैं, अंतिम प्रश्न है प्रश्न संख्या दस। एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करो जिसके शीर्ष इसी क्रम में है। किस क्रम में है? तीन और जीरो, चार और पांच, माइनस एक और चार और माइनस दो और माइनस एक है। यहाँ पर मैं आपके सामने एक समचतुर्भुज बना लेता हूं, एक समचतुर्भुज बना लेते हैं। ये बन गया आपके सामने एक समचतुर्भुज। देखो इसके नाम दे देते हैं। ए का मान है तीन और जीरो, बी का मान है चार और पांच, सी का मान है माइनस एक और चार, और डी का मान है वो है माइनस दो और माइनस एक। अब इसके विकर्ण खींच लेते हैं। एक विकर्ण है आपका ए सी और दूसरा विकर्ण है आपका डी बी। यहां पर हम लिखेंगे सॉल्यूशन कि समचतुर्भुज एबीसीडी के शीर्ष, समचतुर्भुज एबीसीडी के शीर्ष ए तीन कॉमा जीरो, बी के चार कॉमा पांच, सी के माइनस को एक कॉमा चार और डी के माइनस दो कॉमा माइनस एक है। ठीक है, अब हम कहेंगे विकर्ण ए सी, क्योंकि देखो क्षेत्रफल का सूत्र क्या है, एक बटा दो गुणा उसके विकर्णों का गुणनफल, तो हमें विकर्णों के बीच की दूरी निकालनी पड़ेगी। तो विकर्ण ए सी बराबर X two minus X one का स्क्वायर, यानी माइनस एक माइनस तीन का square plus Y two minus Y one का स्क्वायर, चार माइनस जीरो का स्क्वायर। यहाँ पर माइनस एक और माइनस तीन, माइनस चार, माइनस चार का वर्ग सोलह, सोलह प्लस सोलह कितना हो जाएगा, अंडररूट बत्तीस, यानी कि चार रूट दो। फिर विकर्ण डी बी की दूरी, X two minus X one minus दो माइनस चार का square, Y two minus Y one minus एक माइनस पांच का स्क्वायर। देखो माइनस दो और माइनस चार माइनस छः यानी छः का स्क्वायर छत्तीस, माइनस एक और माइनस पांच माइनस का छः यानी छः का वर्ग छत्तीस यानी बहत्तर, रूट में बहत्तर कितना हो जाएगा छः अंडररूट दो। आगे लिखेंगे समचतुर्भुज एबीसीडी का क्षेत्रफल, समचतुर्भुज एबीसीडी का क्षेत्रफल तो एक बटा दो गुणा एसी गुणा डीबी, तो एक बटा दो गुणा एसी का मान आया चार रूट दो और डीबी का मान आया छह रूट दो, है ना। अब देखो दो से चार कट जाएगा दो बार, तो छह दूनी बारह और रूट दो का रूट दो से गुणा होगा तो दो यानी कि चौबीस, कितना आ जाएगा चौबीस वर्ग इकाई। कितना क्षेत्रफल आ जाएगा चौबीस वर्ग इकाई। तो इस तरह प्यारे विद्यार्थियों आज की इस क्लास में हमने Prashnawali 7.2 के सभी प्रश्नों के हल बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के हल आपको बहुत अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और ये मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली क्लास में, जहां पर हम शुरू करेंगे अध्याय आठ त्रिकोणमिति का परिचय। तब तक के लिए आप सबको जय हिंद, जय भारत।